प्याज ने ग्रीणी की रसोई के मिजाज को बदल दिया है सबजी में तड़के की आवाज मंद पड़ चुकी है प्याज के दामों में व्रीधी के चलते रसोई से प्याज गायब हो चुका है वहीं ग्रिवनियां भी सब्जी के तड़के में प्याज का सीमित परियोग कर रही है प्याज की कमी के कारण सब्जी स्वादिष्ट नहीं बन रही और परिवार का भी कहना है कि सब्जी का स्वाद बदल गया है देख लिचिए सब्जी में टेस्व नहीं आया तो अब कर भी कह सकते हैं जब प्याज इतने ही महंगे हो गया तो बनाना भी भूल गया और इसलिए हमें टमाटर अद्रा का चोक लगाना पड़ता है है लाव है मैं पचास सालों से दूस्वी चला रही हूं तो अब पहले तो बहुत सस्ता प्याज होता था पार पांच छे डाल लेते थे अब तो एक प्यास से भी कोई स्वादिश सब्जी नहीं बनते हैं अब लक्लसन से बस ऐसे काम चला रहे हैं बस छोक लगा देते हैं सब्जी मंडी के हालात देखने से पता चला कि वहां क्रेटा वै विक्रेटा ने बताया कि प्याज की कीमत 40-50 किलो है लेकिन जैसे ही यह बजार में जाता है तो 70-80 किलो भी करहा है प्याज में इतनी अधिक वरिदी होने का कारण प्याज की मातरा पीछे से कम आ रही है क्योंकि नासिक में बारिश अधिक होने के कारण प्याज खराब आ रहा है पहले एक डलता था तो यह बाद दावी डलता हम आम आम आदमी के रही है प्याज स्टार्टिंग में यह साठ से लेके सत्तर तक चल रहा है अब और की जो बरसाते होए और बाड़ के कारण इसलिए फसल बहुत ही ज़्यादा खराब हो चुकी है लगबग एक या तेड़ म रेडियो वाले प्याज मार्किट में सत्तर असी बेच रहे है वह यहां से दोर पे मंदा ले जाके सस्ता ले जाते है इसलिए वह थोड़ा सा अपने प्रोफिट के लिए थोड़ा महांगा बेचते हैं और मंडी में यह कि सतर रुपे किलो बढ़िया प्याज नासिक का नह हुन आएगा मार्किट में नहीं तो मंदा नहीं होगा अर्थ प्रकाश के लिए पानी पत्से मदन बरेजा की रिपो ताजा अपडेट्स के लिए अर्थ प्रकाश ट्रीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें